प्रिजेंटेशन में सबसे इंपॉर्टेशन दिल से देनी चाहिए प्रिजेंटेशन में आपको चाहे वो उड़ू में हो वाइबर अंग्रेजी में हो इस उड़ी वेरी क्लिर इस उड़ी रटा बाजी ना हो आज कल के बचे अहमारी ज़रेशन पर यह नहीं था कि they are more focused on multimedia और वो ले आते हैं and then they look at multimedia उनको पता हो के topic यह, theme किया है कोई भी theme हो, it has to be very clear you speak a little slow, you speak a little loud and you should have a value attached to your presentation दिल पता चले के you are talking और आपकी अवाज में जान हो लोग आपकी अवाज सुनते हैं और आपकी body language देखते हैं आपके हाथों का इस्तमाल आपके लफजों का इस्तमाल क्या वो बात आप you mean it or not ये भी लोग दूसरा जो बैठा वा है उसको अंडर इस्तमेटना करें कि उसको समझ नहीं है वो समझ आता है कि यार ये बात सिरफ वैसी कर रहा है he did not mean it so you have to kill it, kill करनी है presentation, दिल से clear करनी है and that only is possible कि अगर आपने उसको समझा है, उसको spark है और आप उसको execute करना जानते है इसके लब आप मैं यही कहूँगा कि हमारा जो national outreach program है जिसमें हमारे मुक्तलिब projects हैं, मुक्तलिब किसम यह हैं, सब लोगों के लिए हैं इसमें आप लोग आएं, यह एक वाहिद program है, जिसको मैं फखर से कहूँगा, जिसमें आपको कोई चीज, कोई खर्चा ही नहीं है आप आएं, मिलें, हमारे साथ बैठें, आपका जो fear of failure and rejection है निकले यूशुड बी very clear कि यह आपको help करेगा, motivate करेगा, आपकी branding होगी करें, उसमें बताएं कि आपने यह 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 सीख है, chronicle लिखना सीखें, लिखना नहीं, लोगों को लिखना नहीं आता, chronicle लिखें, articles लिखें, जो presentation थे उसको edit करें, मेरे पास लेके हैं, मैं वो छापूँगा, आपको खर्चा कोई नहीं होगा, सारा fund हम करेंगे, आपको सिर्फ एक अच्छा बोलना ना चाहिए, लिखना ना चाहिए, हम आपको market करेंगे, we want doers, we don't want कि अच्छा सहाली एक presenter हो, हम चाते हैं कि वो बच्चे या जो उनका जाका निकल जाएगा, तो वो बहुत आगे चले जाएगे, और यही हमारा मकसद है, यही हम काम कर रहे हैं